महेश भाई, मैं आपकी वीडियो को देखता भी हूँ एंड इम्प्लीमेंट भी करता हूँ। आप सजेस्ट करें कोई एक्सरसाइज पॉस्चर सही करने के लिए, means the left chest is bigger than the right, same for biceps, same for triceps, please do suggest. Abhishek. So guys welcome back. हमारे एक फॉलोअर है अभिषेक, और नॉट ओनली अभिषेक बट काफ़ी सारे लोगों की ये क्वेश्चन क्वेरी रहती है कि उनको मसल इम्बैलेंस है, लाइक राइट आर्म उनका बड़ा है, लेफ्ट छोटा है, ऐसी अनइवन उनकी CHEST है, शोल्डर में भी ऐसा है। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी मसल इम्बैलेंस के ऊपर, जिन्होंने वो नहीं देखी आ, देख सकते हैं। आज की वीडियो गाइस बहुत स्पेशल और ख़ास होने वाली है। आज हम डीप बात करेंगे आपकी कि मसल इम्बैलेंस क्यों होता है, आ, उसको करेक्ट करने के क्या टेक्निक्स, क्या ट्रेनिंग हम लोग करनी चाहिए, एंड इसके साथ साथ कुछ एक सुपर इफेक्टिव वेज जिसके द्वारा हम लोग बहुत अच्छी तरह से अपना मसल इम्बैलेंस, बस बट कुछ टाइम जरूर लगेगा डेफिनेटली, बट कुछ टाइम के बाद हम लोग उसको ठीक कर सकते हैं। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं हम लोग मसल इम्बैलेंस होता क्यों है। बात करूं अगर मैं इक्विपमेंट्स की, तो guys right equipments selection is the key. अगर आप किसी भी जिम में जा रहे हैं तो वहाँ का equipment selection is the key. बहुत ज़रूरी है आपकी आप लोकल इक्विपमेंट में ट्रेनिंग ना करें, ऐसे इक्विपमेंट्स का सिलेक्शन करें जहाँ पे ये आपको ट्रेनिंग करना। लाइक सपोज अगर आप किसी लोकल इक्विपमेंट में वर्कआउट करते हो तो उसका जो डिज़ाइन होता है वो पता आप उसमें लेफ्ट साइड या राइट साइड में अनइवन प्रेशर आपके शोल्डर्स में, आपके CHEST में पड़ता है, तो इस वजह से भी आपको मसल इम्बैलेंस होता है। एंड गाइस अगर बात करूँ मैं ट्रेनिंग टेक्निक्स की, तो वो भी बहुत ज़रूरी है कि आप किस आ, हिसाब से अपनी ट्रेनिंग टेक्निक सेट करते हैं। लेट सपोज अगर बात करूँ ट्राइसेप्स की, तो एक तरफ आपका लेफ्ट साइड ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है, एक राइट डोमिनेट कर रहा है। तो बहुत सारे इसमें तरीके हैं गाइस कि आपको ऐसे मसल इम्बैलेंस होता है। अगर आप सेडेंट्री हैं, आप बहुत लॉन्ग सिटिंग आवर्स आपका रहता है और अब एक, एक ही पॉस्चर में आप अगर वर्क कर रहे हैं, मैक्सिमम मेरे पास जो लोग आते हैं वो सिटिंग होते हैं, उनका वो ऑफिस जाते हैं और पॉस्चर उनका फॉरवर्ड होके, क्योंकि आगे वर्क कर रहे होते हैं, कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप हो गया, उसमें वो फॉरवर्ड शोल्डर होके उस वजह से उनको मसल इम्बैलेंस होता है। लेट्स सपोज अगर आपको मसल इम्बैलेंस हो भी गया तो कैसे करके हम लोग उन आ, उस मसल इम्बैलेंस को ठीक कर सकते हैं, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो गाइस मसल इम्बैलेंस को आ, समझने के लिए हमको इन तीन बेसिक मूवमेंट्स को समझना बहुत ज़रूरी है। पहली मूवमेंट जिसको कहते हैं हम bilateral movement, second is isolate movement and third is unilateral movement. अब ये मूवमेंट होती क्या है आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूं मैं। सबसे पहले जहां पे बायलेटरल का मतलब है, बायलेटरल मतलब आपके दोनों हैंड्स, मैं करके दिखाता हूं आपको, ये लाइक दिस गाइस, इसे कहते हैं बायलेटरल मूवमेंट। अब बायलेटरल मूवमेंट इसको क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये वाला मसल, ये वाला मसल एक साथ वर्क कर रहा है, बीच में जो कनेक्शन बना हुआ है इस बार का कनेक्शन बना हुआ है, इसीलिए इस, इस मूवमेंट को कहते हैं बायलेटरल मूवमेंट। स्विच ऑन करूं मैं आपको अगर डंबल्स की तरफ, लाइक दिस गाइस, इस मूवमेंट को हम लोग कहेंगे यूनिलेटरल मूवमेंट। अब इसमें क्या हो रहा है, आप दोनों डंबल को एक ही एक्सरसाइज तो परफॉर्म हो रही है, लेकिन दोनों डंबल अपने अपने मूवमेंट को अलग-अलग परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं guys unilateral movement. And guys third exercise या थर्ड मूवमेंट जिसमें हम केवल एक बार में एक ही मसल को मूव कर रहे हैं, this is called isolateral movement. अब मैंने इन मूवमेंट्स के बारे में क्यों डिस्कस किया, क्योंकि इन मूवमेंट्स को परफॉर्म करके हम लोग अपनी जो मसल imbalance है उसको ठीक कर सकते हैं। सो एज फर्स्ट मूवमेंट की बात करूं मैं, बायलेटरल मूवमेंट की बात, तो गाइस इसे कहते हैं बायलेटरल में आपका, जैसे मैंने पहले डिस्कस किया आपके साथ बाइसेप्स की वर्कआउट में कि बार सिंगल है लेकिन मूवमेंट हम लोग दोनों आर्म से कर रहे हैं, इसे कहते हैं बायलेटरल मूवमेंट। कनेक्शन जो बैठ रहा है हमारा, जो सेट हो रहा है हमारा इस बार का, हमारे दोनों हैंड्स के थ्रू हो रहा है, ठीक है। अब ये वाली मूवमेंट मैं, अ, अपने जो भी व्यूअर्स हैं जिनको मसल imbalance है, CHEST की, अ, imbalance है, उनको मैं प्रेफर नहीं करूंगा, क्योंकि वो करेंगे क्या, बेसिकली उनका हैंड या तो ऐसे परफॉर्म हो रहा होगा, देख रहे हैं आप, इस वजह से आपको ये मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड है। अगर आप ऐसे करके मूवमेंट परफॉर्म करें तो गाइस नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई भी हैंड हो सकता है, लाइक दिस, ऐसे भी परफॉर्म होता है, काफी सारे लोग ऐसे भी कर रहे होते हैं परफॉर्मेंस लाइक दिस। तो गाइस इसको ठीक करने के लिए सबसे best of the best way is unilateral movement. उसमें गाइस हो रहा क्या है, आपका दोनों हैंड्स अलग-अलग मूव कर रहे हैं और डिफरेंट पैक्स पे आपको वर्क कर रहा है। तो आपको अवॉइड करना है बायलेटरल मूवमेंट, जो कि आपकी सिंगल बार से परफॉर्मेंस हो रही है। आपको ये दो मूवमेंट परफॉर्म करनी है, या तो आप यूनिलेटरल परफॉर्म कीजिए या आप आइसोलेटरल मूवमेंट अगर परफॉर्म करेंगे तो गाइस आपको बैलेंस के साथ-साथ आपका मसल imbalance भी ठीक रहेगा। तो गाइस जो मेरे पास क्वेश्चन आया था अभिषेक जी का, ऐसे ही काफी सारे क्वेश्चंस थे मेरे पास कि हमको बताइए, हमको सजेस्ट कीजिए कि हम कैसे करके अपना मसल imbalance ठीक कर सकते हैं। तो तीन मैंने डिफरेंट मूवमेंट्स की बात करी। जो पहली मूवमेंट थी वो थी बायलेटरल मूवमेंट, जिसमें हमारे दोनों हैंड्स एक ही, अ, टाइम पे वर्क कर रहे हैं दोनों साथ में, यानी कि बार के थ्रू। दूसरी, अ, जो मूवमेंट मैंने बताई आपको यूनिलेटरल मूवमेंट, जिसमें हमारी दोनों मसल अलग-अलग वर्क कर रही हैं लेकिन एक टाइम पे। लास्ट मूवमेंट हमने डिस्कस करी आइसोलेटरल मूवमेंट, जिसमें हमारा एक टाइम पे एक ही मसल ग्रुप वर्क कर रहा है। तो ये दो मूवमेंट, जो लास्ट वाली मूवमेंट थी इसमें isolateral movement and, uh, unilateral movement, इन दोनों मूवमेंट को आप अगर अपने किसी भी वर्कआउट में, लाइक CHEST हो गया, बाइसेप्स हो गया, अगर आपको CHEST में imbalance है तो आप इसको, अ, यहाँ परफॉर्म कीजिए। बाइसेप्स में आपको अगर imbalance है तो आप इसको आइसोलेटरल मूवमेंट या यूनिलेटरल मूवमेंट परफॉर्म करेंगे तो डेफिनेटली गाइस आपके मसल imbalance में फ़र्क पड़ेगा। और एक से दो महीने में टाइम लेके, एक से दो महीने का टाइम आपको देना बहुत ज़रूरी है। एक से दो महीने का टाइम आप दीजिए, माइंड के साथ मसल की कनेक्टिविटी सेट कीजिए, तो डेफिनेटली आपका भी मसल imbalance ठीक होगा। I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको कैसे करके अपनी मसल imbalance को ठीक करना है। हंड्रेड परसेंट ठीक होने में गाइस जरूर टाइम लगेगा, बट आपको कंसिस्टेंसी बना के रख चलनी है और डेफिनेटली आप अपने मसल imbalance को कुछ टाइम बाद ठीक कर पाएंगे। I hope आपको वीडियो समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिएगा। जो लोग पेज पर नए हैं please do follow my Facebook page Mahesh Negi, YouTube channel is Mn body transformation. Specific transformation के लिए मुझे डीएम कर सकते हैं। My Insta handle is Mahesh fit hundred. मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए, नमस्कार, जय हिंद।